तो यह कॉश्चन जेई कैट आई पी मैट मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट एक एक बात को बड़े अच्छे से समझेंगे हम क्या कह रहा है कि परसन स्टेंडिंग अड़ दा सेंटर ओफ एन ओपन ग्राउंड फ्रस्ट वॉक 32 मीटर टॉर्डस ता इस्ट अब बड़े चां से समझते जाना है एक एक बात को स्पोर्श वो पॉयं綠 P पे खड़ा है बच्छो पहले 32 मीटर इस्ट की तरह गया तो मैंने माल या यार पी से क्यूं 32 मीटर इस्ट है यह टीक है अगर मैं P पे खड़ा हूं तो उस डिरेक्शन में मेरा क्या होगा बच्चों इस्ट होगा टेक से राइट टर्न अगर मैं Q पे पहुच्चा तो राइट टर्न नीचे पूलो एंड वाक्स 16 मीटर 32 गा अद्दा पहले ऐसे गया फिर ऐसे गया था ना आ रहा समझ बच्चों टेक्स एनदर राइट टर्न मार लें पॉइंट आ रहा है आर से एस गया और कितना गया बच्चों कितना गया एट एट गया शबश एंड सों सों समयजो 32 का अदा 16 गया फिर 16 का अदा एट पिर राइट लेगा टर्न पिर क्या लेगा बच्चों राइट टर्न लेगा ऊपर जाएगा ऐसे समझें हूँ हुआ है प्रेकी कि लिगा बच्छों फिर क्या लेगा बच्छों राइट टन लेगा फिर क्या ले गा राइट लेगा एस सबार कर this को का अध्या कि पिर राइट टर्ण लेगा समय देओ भी पॉइंट देदें पिर राइट टर्ण लेगा नजर आ रही है वन का अधा हाँ वेरी गुड यह वी सी डिस्टेंस जिरो पॉइंट पाइव है यह वन वाय टू है अब यह मोमेंट्स देखना विटा श्टार्ट करते हैं सब्सक्राइट को सब्सक्राइब जो सारी इस्ट वाली मोमेंट्स तो वह क्या क्या है बेटा रुटी टू है फिर थर्टीटू के बाद सीधा टू पर ही आया जब वो टी से एग आ समझे अगली जो इस पूमेंट होगी ना यहां से हमें आइडिया हो जाएगा थर्टीटू का वन सिक्स्टीन करने पर क्या मिल रहा है बच्चों तू मिल रहा है तोक्त होगा तू का वन ऐसे यह एक जीटी बनेगा यह क्या बनेगा बच्चों जीटी एक-बार इधर और एक बार बैक वर्डत है न वर एक बार आगे गया फिर पीछे भी आया तो मैं आगे जाने वाले distance को plus कहा देता हूं और पीछे वाले आने वाले distance को क्या बोल देता हूं minus क्यों ऐसा कर रहा हूं मुझे यह बताओ suppose मैं कहता हूं मैं किसी point g पे खड़ाओं मैं another example ले रहा हूं मैं 6 मिटर आगे गया और मैंने कहा 2 मिटर पीछे आ गया मैं तो overall मैं g से कितना दूर हूआ बताओ तो आप क्या करोगे 6 आगे गया 2 पीछे आया तो g से overall मैं 4 पी distance पही तो खड़ाओ अब समझ गे तो जो एक बार आगे जाने वाले distance है उसका gp अलग ले लिया मैंने infinite gp बनेगा वो समझ दियो माइनस और जो पीछे वाले distance है वो कौन से है ऐसा पीछे वाले distance पहला कौन से है 8 क्या आएगा बच्चों 8 और फिर कौन सा आएगा बताओ जब मैं b से c तक गया था याद करो कितना था वो b से c तक हाफ था 8 का 116 करने पर हाफ मिलता है 8 का 116 करने पर क्या मिलता है तो मतलब ये भी एक gp बनेगा infinite समझे जो ये भी क्या बनेगा infinite gp बनेगा ये दोनों infinite gp है एक मैंने प्लस में लिया और एक मैंने माइनस में लिया ओफर आल मैं कितना आगे गया जो मैंने एक example लिया था अलग से च्छे मैं आगे गया दो मैं पीछे आया तो और रहल मैं और common ratio क्या है बच्चों, 1 by 16, तो इस GP का sum क्या होगा बोलो, A upon 1 minus, common ratio क्या है, 1 by 16, 32 upon 15 by 16, यह मैं इतना तो आगे गया, अब कितना पीछे आया, minus, इस GP को अलग solve करना है, समझ गे, A upon 1 minus R, इसका भी common ratio तो 1 by 16 है, जितने भी GP है न, यहां पर, सबका common ratio तो यही बनना है, 1 by 16, आप करके देख लो, 8 upon 15 by 16, तो प्यारे बच्चों, मैं आगे तो गया, 32, 32 upon 15 by 16, और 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 पीछे कितना आया, 8 upon, तो net में कितना गया, 15 by 16 तो दोनों के denominator में है, सेम है, तो डारेक्ट भी कर सकता हूं, 32 minus 8 कितना हुआ, 24 upon 15 by 16, यह बात कितने बच्चों समझ आगे, मैं overall, east में इतना गया, overall, अब overall मैं नीचे कितना गया, तो यहां पे upward और downward distance देखो, पहला downward distance कितना है बच्चों, 16, पहला downward distance कितना है बच्चों, 16, आओ, यहां पे कर रहा हूं, यहां से देखना समझ आ देगा आपके पहला downward distance कितना बच्चो 16 उससे अगला downward distance देखो जो एसे भी गए थे याद करो 1 था तो यह भी क्या बनेगा बच्चो एक यह भी क्या बनेगा एक GP 16 के बाद 1 आया 1 16 तुआ तो अगला पक्का क्या आएगा 1 का भी 116 करने पर 1 by 16 यह एक infinite GP बनेगा यह सारे downward distance मैंने आइड कर दिये अब upward distance बोलो पहला upward distance कौन सा है बोला 4 है पहला upward distance कितना है 4 यह minus करूँगा पहला upward distance है 4 अगला upward distance क्या होगा 4 का भी 116 होगा क्या होगा बच्चो 4 का भी 116 होगा 1 by 4 होगा मतलब 0.5 होगा क्यों देखो मैं आपको बताता हूँ याद करो इस डाइगराम में देखो जब आप और इंडिस्टेंस चले थे यह कितना था और इंडिस्टेंस 1 by 2 नहीं था 1 के बाद 1 by 2 आया था फिर उसका भी यादा 1 by 4 नहीं हो जाएगा जब इधर जाऊंगा मैं B से C तक आया देखो मैं अलग से दिखाता हूँ B से C तक आया था यह आप यह देखो मैं अलग से दिखा रहा हूँ B से C तक आया था तो 1 by 2 था पिर राइट टन करूंगा तो 1 by 2 का भी आदा कितना होगा 1 by 4 तो यह वह वाला 1 by 4 है सारे डाउनवर्ड डिस्टेंस अलग आद किये सारे अपवर डिस्टेंस अलग आद किये तो finally क्या हुआ यह भी एक infinite GP बनेगा इस infinite GP का सम बताओ जो जितने भी downward है जितने भी क्या है बच्छो downward है A upon 1 minus R common ratio तो सब में 1 by 16 है 15 by 16 है माइनस 4 अपॉन 1 माइनस 1 बाई 16 ये 1 बाई 16 है ना तो ये भी 15 बाई 16 तो प्यारे बच्चों ये 12 अपॉन 15 बाई 16 हो गया नेट डाउनवर्ड इतना गया फिर से सुना मेरी बात बड़े प्यार से अब ये समझ आने वाला है आपको बिल्कूल अच्छे से आने वाले मैं आपको कहूँ मैं इस छत से पहले 5 मिटर नीचे आया इस छत से 5 मिटर नीचे आया फिर 2 मिटर मैं उपर चला गया तो नेट मैं किपना नीचे आया 5 माइनस 2 3 आया अब मुझे 3 पॉइंट से ये सबरब कर दू बस इतना याद रखना कि नेट मेरा ये वाला डिस्टेंस कितना है जल्दी आजो जल्दी फास्ट नेट मेरा ये वाला डिस्टेंस कितना आया था बच्छों सॉल करके ये का गया 24 अपोन 15 बटे 16 जो मैं इसकी डिरेक्शन में गया था नेट वो कितना आया था 24 बटे 15 बटे 16 चौबिस बटे 15 बटे 16 और जो मैं डाउन्वड आया वो कितना आया बच्छों 12 upon 15 by 16 2412 याद रखोगे कोई दिक्कत तो नहीं अब इसको रब्ड कर दू मैं मैं इस डाइग्राम को रब्ड कर रहा हूँ मैं P पे खड़ा था जो net मैं इधर गया वो कितना गया 24 upon 15 बटे 16 और जो मैं net downward गया जो मैंने GP बनाये थे अभी मैं कोई भी नाम रख देता हूँ Q, R कुछ भी रख दो P, Q मत रखो Q तो पहले भी ले चुका हूँ P, G, F ठीक है यह ले लिए P, G, F तो मैं P से G तक ने East में कितना गया 24 बटे 15 बटे 16 और G से F तक कितना गया बटो बचो 12 upon 15 बटे 16 तो मैं मेरा P, F कितना हुआ है यह पूछा हुआ है क्या पूछा हुआ है How far will the person be from the original starting point after an infinite number of such walks in this spectrum तो मुझे अब क्या लगानी है बच्चो पाइथा गौरस च्वरम लगानी है तो पाइथा गौरस च्वरम लगाऊंगा तो P, F square यह ऐसे करना है बच्चो यह calculation ऐसे लग रहा होगा मुश्किल है बिलकुल भी नहीं है प्यारे बच्चो मैं एक-एक step आपको बड़ी दीरे-दीरे समझा रहा हूँ इसलिए आपको लग रहा होगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं है आपको जीपी तो लगाना था दो बाद तो यह कितना आया अब आप क्या करो अब 15 बटे 16 का square नीचे नीचे common ले लो अंदर क्या रहे गया बच्चो 24 स्क्वेर प्लस 12 स्क्वेर ठीक है और यह 15 बटे 16 बाहर आ जाएगा गूम के क्या बन जाएगा यह 16 बटे 15 स्क्वेर है तो अंडर रूट से स्क्वेर बाहर आएगा ना तो बाहर 1 अपॉन 15 बटे 16 का मतलब 16 बटे और अंदर ही अंदर बच्चो 24 का square क्या होता है 576 और 12 का square क्या होता है बच्चो 144 144 बस यह करता हो अब 576 प्लस 144 जल्दी बताओ 576 प्लस 144 कितना हुआ 720 720 शबश अब थोड़ा सा रह गया बच्चो थोड़ा सा दिमाग और लगाने आपने इस 720 के factors बनाईए इसको मैं 720 को पता क्या लिख लूँगा चार इंटू चार सोला पंजे असी गुना में तीन इंटू तीन एक तो चार बाहर आ जाएगा मेरा और एक तीन बाहर आ जाएगा बच्चो तो सोला बटे पंद्रा 12 आ जाएगा और रूट फाइव मेरा अंदर रह जाएगा हम मैं 15 को भी 5 इंटू 3 लिख लेता हूँ 15 को भी क्या लिख लेता हूँ 5 इंटू 3 3 फोर्जा और एक रूट फाइव मैंने जान बुच के कट किया क्योंकि मेरी option में रूट फाइव मीचे है तो मेरा फाइनल आंसर क्या आया 16 इंक्यू 4 64 अगर आप एक 9 टेंथ के बच्चे होते तो आप कहते हैं रैशनलाइज करना है denominator को लेकिन उसने जान बुच के option में denominator में रैशनल नंबर रखा तो हम नहीं करेंगे यार क्या दिक्कत है इसको क्या लगर देंगे C option आगया तो वो जो औरिइनल पॉइंट से P से माल लो F तक मोचा होगा ये distance क्या था 64 अपॉन रूट 5 मीटर बढ़ा ही जवर्दस question है जिसमें infinite GP चार बा लगाया तो जाके और फिर मैंने क्या लगाई बच्चो पाइथागोरस तो अर्म लगाई ये बताने के लिए कि ये P F कितना है तो मेरा C answer है बच्चो इस question को कितने बच्चो को